हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है काफ़ी अच्छे होंगे। जैसा कि हमने बात किया था आपसे पिछले क्लास में कि हम विंडो 11 के रिक्वायरमेंट्स के बारे में जानेंगे कि उसमें क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स हैं उसको चलाने के लिए। रिक्वायरमेंट्स क्या होता है कि उसमें हार्डवेयर क्या होगा और हार्डवेयर में उसका प्रोसेसर क्या होगा, रैम क्या होगा, ग्राफिक्स क्या होगा, वो उसका रिक्वायरमेंट्स होता है। रिक्वायरमेंट्स दो टाइप के होते हैं, एक मिनिमम और एक मतलब एक रिकमेंडेड और एक मैक्सिमम। तो अब मैक्सिमम का बात नहीं रह गया है क्योंकि मैक्सिमम आप जितना भी लगाइएगा तो ठीक है, मिनिमम रिक्वायरमेंट जानना जरूरी है। तो आइए शुरू करते हैं विंडो 11 सिस्टम रिक्वायरमेंट्स। सबसे पहले सीपीयू। सीपीयू जो आपका होगा वो वन गीगाहर्ट्ज़ का होगा कम से कम, और फास्टर होगा टू और मोर कोर्स का। मतलब कि अब सीपीयू के कोर के बारे में मैंने आपको अभी तक बनाया नहीं है, लेकिन जल्दी ही उसका वीडियो आपके पास आने वाला है क्योंकि उस वीडियो पे अभी काम चल रहा है, लंबा वीडियो है और उसमें बहुत सारी जानकारी आपको देनी है। तो सिंपली आप समझ लीजिए कि एक गीगाहर्ट्ज़ का कम से कम प्रोसेसर होना चाहिए और दो कोर का डुअल कोर कम से कम होना चाहिए। डुअल कोर से ऊपर होगा तो चलेगा। और सबसे ज़रूरी रिक्वायरमेंट्स कि वो होना चाहिए 64 बीट का प्रोसेसर होना चाहिए, 32 बीट का होगा तो वो नहीं चलेगा, ठीक है। और सिस्टम ऑन चिप होना चाहिए, सिस्टम के साथ होना चाहिए। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है रैम। रैम चार जी बी होना चाहिए रिकमेंडेड कम से कम। चार जी बी से कम होगा तो आपका सिस्टम इंस्टॉल नहीं होगा, चार जी बी से ऊपर होगा तो ठीक है। जितना मैक्सिमम आप लगाएंगे उतना बढ़िया चलेगा, उतना आपको काम करने में आसानी होगी। आगे चलते हैं, स्टोरेज 64 बीट, 64 जीबी का स्टोरेज कम से कम होना चाहिए आपका, क्योंकि ये जब विंडो इंस्टॉल होता है तो स्पेस काफ़ी ज़्यादा लेता है अपने फाइल को रखने के लिए। आप 50 जी बी, 60 जी बी भी करते हैं तो इंस्टॉल हो जाएगा, लेकिन वो कुछ दिन में, कुछ ही टाइम बाद वो हैंग होने लगेगा और ठीक से नहीं चलेगा। तो रिक्वायरमेंट है उसका, रिक्वायर होना चाहिए कम से कम कितना, 64 जी बी। और वैसे आपको 100 जी बी से कम रखने की ज़रूरत नहीं है। आजकल के विंडो का, विंडो 10, विंडो 11 जो भी है उसमें 100 जी बी से कम रखते हैं तो कोई फ़ायदा नहीं होता है, क्योंकि वो जल्दी ही फुल हो जाता है। स्टोरेज के बाद आता है सिस्टम फर्मवेयर। सिस्टम फर्मवेयर एक बायोस का सिस्टम है, बायोस का एक सॉफ्टवेयर है जो U E F I undefined extendable framework interface पे काम करता है।
जो सिक्योर बूट, अब देखिए इसमें दो चीज़ें, पहले इस चीज़ को समझना जरूरी है कि सिस्टम फर्मवेयर में UEFI क्या है और उसके बाद है सिक्योर बूट क्या है। बूटिंग भी दो टाइप का होता है, एक सिक्योर बूट और एक नॉन सिक्योर। सिक्योर क्या होता है कि UEFI में मोड पे जब आपका सिस्टम बूट करेगा तो सीधे जब आपके कंप्यूटर लैपटॉप का लोगो दिखाता है, जो भी आपका मदरबोर्ड लगा हुआ है, उसके बाद सीधे विंडो डाउनलोड स्टार्ट उसी के साथ साथ स्टार्ट होना शुरू हो जाता है। मतलब कि बूटिंग जो प्रोसेस है उसको वो फास्ट कर देता है UEFI, ठीक है। इस प्रोसेस को वो फास्ट कर देता है और उस पर काम करना लगता है। इसके बाद ये उसके बाद का है TPM, ये सबसे इम्पोर्टेंट है TPM, trusted platform module, TPM version two होना चाहिए मिनिमम। अब कुछ लोग ये सोच रहे होंगे कि मेरा विंडो तो i three है, आई फाइव है, प्रोसेसर उसका हाई है, रैम भी आठ जी बी का है, लेकिन मेरा विंडो 11 नहीं चल रहा है या फिर विंडो अपडेट नहीं हो पा रहा है विंडो 11 में। तो उसका सबसे बड़ा मेन कारण क्या है कि उसमें TPM जो है आपका कम है। TPM चेक करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, तो TPM चेक करने के लिए हम कमांड चला सकते हैं रन के साथ T P M dot M S C, T P M dot M S C जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये कमांड चलाइएगा तो आपके सिस्टम में बताएगा कि TPM कितना है और TPM जो होगा उसके अनुसार चलेगा। तो TPM जरूरी है जानना। TPM 2 होगा तो ऑटोमेटिक वो विंडो अपडेट हो जाएगा, विंडो 10 से विंडो 11 हो जाएगा, या फिर जब आप इंस्टॉल करेंगे तो इजी रूप से इंस्टॉल हो जाएगी, इजी वे में इंस्टॉल हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आता है ग्राफिक्स कार्ड। ग्राफिक्स कार्ड भी बहुत ज़रूरी है इसके लिए, क्योंकि ये विंडो 11 जो है ये बहुत अच्छा ग्राफिक्स सपोर्ट करता है, बहुत अच्छा ग्राफिक्स चाहिए इसको। तो डायरेक्ट एक्स ट्वेल्व होना चाहिए या फिर डब्ल्यू डी डी एम, जिसको कहते हैं window display driver module. Window display driver मतलब कि विंडो का अपना ड्राइवर भी होता है डिस्प्ले के लिए। इसके लिए मैंने हार्डवेयर के वीडियो में बताया था ड्राइवर क्या होता है, तो आप वहाँ से देख सकते हैं, वहाँ से समझ सकते हैं। तो इसमें ये होना चाहिए, नहीं होगा तो आपका डिस्प्ले नहीं चलेगा और डिस्प्ले नहीं चलेगा तो इंस्टॉल नहीं होगा या फिर कुछ ना कुछ एरर दे देगा। इसके आगे आता है डिस्प्ले। डिस्प्ले क्या होता है कि इसमें डिस्प्ले चाहिए 720 यानी कि एच डी डिस्प्ले चाहिए, हाई डेफिनेशन डिस्प्ले चाहिए, और इसमें जो मॉनिटर होना चाहिए वो 9 इंच से ऊपर होना चाहिए, नौ इंच से ऊपर होना चाहिए और डायगोनल होना चाहिए। डायगोनल मतलब क्या? डायगोनल मतलब कि ये जो आप देख रहे हैं मॉनिटर ये डायगोनल है, ठीक है, डायगोनल होना चाहिए तभी वो चलेगा। और 8 बीट पर कलर चैनल, उस कलर चैनल का कितना होना चाहिए, चैनल 8 बीट पर चैनल होना चाहिए। ये मिनिमम रिक्वायरमेंट है, इससे ज़्यादा होगा तो और बढ़िया चलेगा और क्लियर चलेगा। डिस्प्ले अगर आपका कमज़ोर होगा तो विंडोज रुक रुक के चलेगा, क्लियर फोटो नहीं आएगा, बहुत सारा समस्या हो सकता है, कुछ एरर भी दे दे।
इसके आगे आता है इंटरनेट। ये सबसे ज़रूरी चीज़ है इंटरनेट का कि जब आपका विंडो 11 इंस्टॉल होता है तो उसमें इंटरनेट होना ही चाहिए। इंटरनेट नहीं होगा तो आपका कुछ सिस्टम कुछ चीज़ें नहीं लेगा और कुछ चीज़ें बाद में वो मांगेगा। तो इंटरनेट इसलिए रिकमेंडेड करता है कि इंटरनेट रहेगा तो उसको ईजी हो जाएगा उसको इंस्टॉल होने में, उसको अपडेट होने में, या फिर उसको वेरीफाई होने में कि आपका जो कॉपी है वो जेन्युइन है कि नहीं है। ठीक है, अब जेन्युइन है कि नहीं है वो कैसे चेक करेंगे वो अभी हम आपको बता दे रहे हैं। जेन्युइन चेक करने के लिए विंडो are पे क्लिक करते हैं और यहाँ से खोलते हैं सी एम डी। कमांड खोलने के बाद एक कमांड चलाते हैं S L M G R space slash X P R. इसको चलाने के बाद आपका जो मशीन है वहाँ पे दिखाएगा विंडो जो है 11 वो परमानेंटली एक्टिवेटेड है और ये मशीन आपका एक्टिवेशन से चल रहा है, परमानेंट एक्टिवेटेड है। आप यहाँ से चेक कर सकते हैं इस कमांड से। तो आपको यहाँ पे बताएगा कि आपका जो डिवाइस है वो कंफर्टेबल है कि नहीं, वो ठीक है कि नहीं, और इंटरनेट से जो भी होगा उसका जो भी क्षतिपूर्ति होगा वो यहाँ से कॉपी कर लेगा। यहाँ पे कह रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट होना चाहिए इसके लिए, मतलब फर्स्ट यूज के लिए। ऐसा कुछ जरूरी नहीं है, होगा तो भी ठीक है, नहीं होगा तो भी ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट इसलिए कहता है कि जब भी इंस्टॉल होगा तो आपका डायरेक्ट माइक्रोसॉफ्ट से जुड़ जाएगा और जो भी इसमें जो भी दिक्कतें होंगी उसको वो ठीक कर लेगा। इसके आगे इसके आगे कुछ नहीं है क्योंकि इस, यही है रिक्वायरमेंट इसका, और इस रिक्वायरमेंट को फुलफिल करते ही आपका सिस्टम इंस्टॉल हो जाएगा और विंडो 11 चलने लगेगा। आज के video को यहीं पे ख़त्म करते हैं। Thank you very.